Hello everyone, welcome back to my channel life is easy. मैं आकृति, मैं यहाँ शेयर करती हूँ अपनी रेसिपीज़ और उससे related easy cooking tips and tricks. तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो देखा आपने भिंडी कितनी क्रिस्पी बनी है। आज मैं आपके साथ crispy bhindi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। भिंडी की ये रेसिपी खाने में क्रिस्पी के साथ ही साथ चटपटी भी लगती है। इसे आप लंच या डिनर के साथ एज अ साइड डिश एक बार ज़रूर ट्राई करिए। और इसी तरीके की नई नई रेसिपीज देखने के लिए चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा। तो चलिए मैं crispy bhindi बनाना स्टार्ट करती हूँ। देखिए, crispy bhindi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम भिंडी ली है। इसे धोकर मैंने किचन टॉवल से पोंछकर ड्राई कर लिया है। crispy bhindi बनाने के लिए भिंडी को पतले पतले पीसेस में कट करना होता है। तो सबसे पहले मैंने भिंडी के हेड और टेल दोनों को कट कर लिया है इस तरीके से। फिर भिंडी को दो टुकड़ों में कट करेंगे। उसके बाद इस टुकड़े को बीचों बीच इस तरीके से कट कर देंगे। उसके बाद उंगलियों से भिंडी के बीज को निकाल देंगे। भिंडी के बीज में मॉइस्चर रहता है जो कि भिंडी को क्रिस्पी नहीं बनने देगी, इसीलिए बीज को हटाना बहुत ज़रूरी है। देखिए, इस तरीके से बीचों बीच चीरा लगाया है और बीज से भिंडी के बीज को मैंने निकाल लिया है और निकाल कर भिंडी को पूरी तरीके से साफ कर दिया है। इस तरीके से करने से भिंडी के बीज निकल गए हैं और सिर्फ भिंडी की स्किन बची है। सारे बीज मैंने निकाल दिए हैं। उसके बाद अब देखिए, इसे तीन से चार पतले पतले टुकड़ों में कट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो इसी तरीके से मैं बाकी के भिंडी को भी कट कर लेती हूँ। भिंडी के बीज को आसानी से निकालने का मैं दो तरीका आपको यहाँ पर बता रही हूँ। पहला तरीका देखिए, चाकू से भिंडी को स्किन और बीज के बीच में डालकर इजी वे से बीज को बाहर निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। भिंडी के बीज को आसानी से निकालने के लिए दूसरा तरीका मैं आपको बताती हूँ। भिंडी की स्किन और बीज दोनों के बीच में अंदर उंगली डालने से इस तरीके से आसानी से भिंडी के बीज को उसके स्किन से अलग कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने भिंडी को पतले पतले टुकड़ों में कट कर लिया है और अब इसे फ्राई करने से पहले इसे चटपटा और क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बेसन, चावल का आटा, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, नमक, लाल मिर्च पाउडर और आमचूर पाउडर लिया है। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और इस बाउल में कटी हुई भिंडी को मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैंने तीन छोटे चम्मच बेसन, और उसके बाद दो छोटे चम्मच चावल का आटा डाला है। इसी के साथ मैं हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून जीरा पाउडर डाल रही हूँ। साथ ही मैंने one teaspoon red chilli powder भी डाला है। और इसी के साथ मैंने crispy bhindi को चटपटा बनाने के लिए टू टीस्पून के आसपास आमचूर पाउडर भी डाला है। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि भिंडी के ऊपर इन सभी की अच्छे से कोटिंग हो जाए। देखिए, सभी सूखे मसालों के साथ बेसन और चावल का आटा भिंडी के ऊपर अच्छे से कोट हो गए हैं। नमक मैंने अभी नहीं डाला है क्योंकि नमक डालने पे भिंडी से फिर पानी निकलने लगेगा। तो नमक को भिंडी फ्राई करने से तुरंत पहले डालेंगे। तब तक मैंने तेल को गर्म करने के लिए फ्राई पैन डाल दिया है और इसमें मैंने तेल डाला है। तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल काफ़ी गर्म हो गई है। तो अब मैंने भिंडी में स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर दिया है। तेल में यहाँ पर मैं एक भिंडी डालकर चेक कर लेती हूँ। तो देखिए, तेल काफ़ी गर्म हो गया है। यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है और भिंडी को तेल में डाल रही हूँ। तेल में चारों तरफ से भिंडी को फैलाकर डालेंगे। एक साथ अधिक मात्रा में भिंडी को फ्राई करने के लिए मैंने देखिए यहाँ पर चपटी पेंदी का पैन लिया है। तो आप चपटी पेंदी का कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। गैस का फ्लेम यहाँ पर मैंने हाई रखा है और लगभग 45 से 50 सेकेंड तक हाई गैस फ्लेम पर भिंडी को फ्राई करेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम हमें मीडियम कर देना है या फिर लो मीडियम कर देना है, जिससे कि भिंडी अच्छे से कुक भी हो जाए और वो जले भी नहीं। और भिंडी को गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। भिंडी को फ्राई होने में बहुत कम टाइम लगता है, सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है भिंडी के बीज को निकालने में। तो भिंडी यहाँ पर फ्राई हो चुकी है और भिंडी को मैंने तेल से बाहर निकाल लिया है। उसी तरीके से अब मैं बची हुई भिंडी को फ्राई कर लेती हूँ। तेल चूंकि काफ़ी गर्म हो गया था, इसीलिए मैंने गैस का फ्लेम
लो कर दिया है और तेल में भिंडी को चारों तरफ से फैलाते हुए डाल रही हूँ।
और medium to high gas flame पर
40 से 45 सेकेंड तक भिंडी को फ्राई करेंगे। उसके बाद फिर गैस का फ्लेम लो करके भिंडी को गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे।
तो देखिए, सारी भिंडी फ्राई हो गई है और अब मैं इसे निकाल रही हूँ। तो यहाँ पर 200 ग्राम भिंडी में दो लोगों के लिए crispy bhindi बनकर तैयार है। होप crispy bhindi की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर करिए। रेसिपी पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। जल्दी मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हेल्दी खाइए, खुश रहिए।